Hello friends, welcome to our channel. और बताइए कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग भी अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। तो फ्रेंड, अभी मार्च का महीना चल रहा है ना, तो बताइए आप लोग के यहाँ कैसा मौसम चल रहा है? हमारे यहाँ तो गर्मी शुरू हो गई, मतलब दोपहर को तो लगता है कि बहुत मतलब धूप रहती है तेज़ वाली और गर्मी भी महसूस होने लगी है। बट अभी फ़ैन नहीं चलाती हूँ, थोड़ा बहुत मतलब रात में थोड़ी ठंडी लगती है और दिन में गर्मी लगती है। धूप बहुत तेज़ हो गया, मतलब अगर आप बाहर निकलते हो तो गर्मी लगेगी ही लगेगी और घर में रहते हो तो उतना नहीं पता चलता है। बट गर्मी स्टार्ट हो गई हमारे यहाँ। तो आप लोग के यहाँ कैसा हाल है बताइएगा। तो फ्रेंड, आप लोग को थंबनेल से पता चल रहा होगा कि <laughs> क्या है आज के video में। तो अभी तो हम लोग गांव में ही हैं, तो सोचा क्यों ना यहाँ के चीज़ों से कुछ आप लोग को भी मिलवाती रहूँ। तो उसी से रिलेटेड आज मैं लेकर आई हूँ एक और फ्रूट, आ, जो कि शायद कहाँ कहाँ मिलता है आप लोग ज़रूर बताना। आप लोग मेरे video देखोगे तो बताना कि आप लोग क्या मिलता है, आप लोग क्या क्या बोलते हैं उसे और हमारे यहाँ क्या बोलते हैं, तो दिखाती हूँ। तो फ्रेंड ये देखिए कितने सुंदर दिख रहे हैं ना। ये क्या है गेस करके बताना। हमारे यहाँ तो मक्को बोलते हैं इसे, मक्को, और इंग्लिश में इसे रसभरी बोलते हैं। ये देखिए ये है रसभरी, जो कि मैं मार्केट से लेके आई हूँ, घर में नहीं होता है। और ये इसी सीज़न में मिलता है, फरवरी से मार्च तक में मिलता है, सरस्वती पूजा में। और <clears throat> ये मेरा फेवरेट है, जब भी मैं आ, होली में आती हूँ तो लास्ट रहता है इसका सीज़न, तो जब भी मिलता है मैं ज़रूर ख़रीद कर खाती हूँ इसे, बहुत ही अच्छा लगता है। आ, ये कुछ इस तरह से करके है, ये इस तरह से रहता है, इस तरह से ये कवर में बंद रहता है। ये देखिए ये इस तरह से रहता है, इस तरह से बंद रहता है। हाँ, ये छोटे छोटे प्लांट में फलता है। इस तोड़ के फिर बाज़ार वाले क्या करते हैं, इसको कवर निकाल के इस तरह से आ, ये देखिए धागा बांध के इस तरह से बंच बनाते हैं। ये देखिए चार पीस पाँच पीस का बंच, और फिर ये पाँच रुपया में एक बंच देते हैं, आ, या फिर वजन से फोर्टी रुपी। मैं तो ली तो मतलब बीस रुपये का ढाई सौ ग्राम दिए थे।
तो चार पांच बंच हो गया। तो ये इस तरह से मिलता है। ये खट्टा मीठा स्मेल से ही खट्टा मीठा लगता है सूंघने से, और ये खाने में <laughs> मज़ा आ जाता है जब खट्टा मीठा लगता है ना। तो कहीं कहीं क्या करते हैं, स्टेशन में मिलती है तो इसे बीच से कट करके इस पर नमक छिड़क के देते हैं खाने के लिए, बट यहाँ नहीं, यहाँ ऐसे ही मिलता है। तो आप नमक के साथ भी खा सकते हो और ऐसे भी खा सकते हो। तो आप लोग ज़रूर बताना ये फ्रूट के बारे में आप लोग जानते थे कि नहीं जानते थे, और कैसा लगा जानकर। रसभरी हम लोग तो मक्को बोलते हैं। और देखिए इस तरह से हम पटाखा फूटता है मुंह में, इतना अच्छा खट्टा मीठा लगता है। जिन्हें कि खट्टा मीठा पसंद है उन्हें बहुत अच्छा लगेगा ये, जिन्हें खट्टा नहीं पसंद उन्हें अच्छा नहीं लगेगा। जैसे आप लोग गुपचुप खाते हो तो मुंह में पटाखा फूटता है ना, खट्टा मीठा नमक तीखा, और ये खट्टा मीठा लगता है, बहुत ही अच्छा लगता है। तो आप लोग भी खाइए और ज़रूर बताइएगा। तो बस यही दिखा रही थी आप लोग को। तो चलिए मिलूँगी किस आ, फिर किसी नए चीज़ को लेकर। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिए। और चैनल पर नए हैं तो ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा फ्रेंड। और तब तक हम मैं इंजॉय करती हूँ ये मक्को, मक्को बोलते हैं, रसभरी बोलते हैं इसे इंग्लिश में। तो ये तो मेरा फेवरेट है, बाज़ार में जब भी देखती हूँ मुझे अच्छे तो लेना ही है। और अभी सीज़न में आई हूँ तो सीज़न का फ़ायदा तो उठाना है ना। ये देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं। बाय।